Doing business report is prepared by which of the following agencies every year. ठीक है, तो क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जो आपकी एक रिपोर्ट आती है डूइंग बिजनेस, ठीक है, वो इनमें से किस एजेंसी जो है आपकी वो हर साल प्रिपेयर करती है। ठीक है, ऑप्शन है आपके पास Asian Development Bank, World Trade Organization, International Monetary Fund और वर्ल्ड बैंक। तो जो आपका करेक्ट आंसर है इसमें वो होने वाला है आपका वर्ल्ड बैंक। जो डी ऑप्शन जो है आपका वर्ल्ड बैंक, वो प्रिपेयर करती है आपकी डूइंग बिजनेस रिपोर्ट हर साल। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है, ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, which bank has the tagline your trusted family bank. अब आपको ये तो पता ही है, जो भी कंपनीज होती है या फिर जो भी बैंक्स होते हैं, ठीक है, उसकी एक टैगलाइन होती है। तो आपको यहाँ पे बताना है किस बैंक की जो टैगलाइन है वो है your trusted family bank. Option है आपके पास Indian Overseas Bank, Dena Bank, Indian Bank और लास्ट ऑप्शन है आपके पास यस बैंक। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका option number B, Dena Bank. ठीक है, जो देना बैंक है आपका वो एक पब्लिक सेक्टर बैंक है। इसके साथ साथ इसकी जो टैगलाइन है आपकी वो है योर ट्रस्टेड फैमिली बैंक। ठीक है, और कुछ बातें आपको इसके लिए याद रखनी है। इसके अंदर बैंक की हेडक्वार्टर कहाँ पे है आपकी, जो हेडक्वार्टर है आपका वो मुंबई के अंदर है। इसके साथ साथ कब फाउंड हुआ था ये बैंक, तो ये बैंक आपका पुराना बैंक है बहुत ज़्यादा ही। ठीक है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो स्क्रीन के अंदर 1938 के अंदर ये बैंक फाउंड हुआ था आपका। ठीक है, और 1969 के अंदर ये नेशनलाइज कर दिया गया था। ठीक है, तो यहाँ पे आपके तीन क्वेश्चन यहाँ से निकल रहे हैं। सबसे पहली चीज, देना बैंक का जो टैगलाइन है वो क्या है आपका, योर ट्रस्टेड फैमिली बैंक। इसके साथ साथ हेडक्वार्टर कहाँ पे है इसका, मुंबई के अंदर। और लास्ट चीज, ये कब फाउंड हुई थी, 1938 के अंदर। तो ये तीन क्वेश्चन आपके यहाँ से बनते हैं। ठीक है, चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, first bank to introduce ATM in India is. ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपको पता भी होना चाहिए क्वेश्चन आपको कि एटीएम को इंडिया के अंदर सबसे पहले किस बैंक ने इंट्रोड्यूस किया था। ऑप्शन है आपके पास ICICI bank, HSBC bank, HDFC bank और यस बैंक। तो जो करेक्ट आंसर है इसका आपका वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, एचएसबीसी। ठीक है, Hong Kong and Shanghai bank, banking corporation, ये जो बैंक है आपका, इन्होंने इंडिया के अंदर 1987 के अंदर आपका एटीएम को इंट्रोड्यूस किया था। ठीक है, और मुंबई के अंदर आपका पहला एटीएम खोला गया था आपका। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, बैंक का नाम याद रखना है, Hong Kong and Shanghai banking जो आपका कॉर्पोरेशन है, उन्होंने यहाँ पे इंडिया के अंदर पहली बार 1987 में जाकर के आपके एटीएम कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस किया था इंडिया के अंदर, मुंबई के अंदर। ठीक है, तो यहाँ पे तीन बात आपको ध्यान रखनी है, बैंक की फुल फॉर्म ये भी आपको पूछी जा सकती है, कब इंट्रोड्यूस किया था, 1987 के अंदर। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो option number B correct answer है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, Breeding and management of bees is called, ठीक है। ऑप्शन है आपके पास पिसिकल्चर, आपका सैरीकल्चर, सिल्वीकल्चर और एपीकल्चर, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, जो एपीकल्चर है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो इसमें आपको बताना है बेसिकली कि ब्रीडिंग और मैनेजमेंट ऑफ बीज, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर है आपका इसका ऑप्शन नंबर डी, एपीकल्चर, ठीक है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। Hockey was introduced in the Asian Games in, ठीक है, आपको पता है एशियन गेम्स होते हैं आपके, ठीक है, वहाँ पे हॉकी को कब इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है, कौन से वाले ईयर के अंदर। ऑप्शन है आपके पास 1958 जो टोक्यो में हुआ था, 1962 जकार्ता में जो हुआ था आपका, 1966 जो बैंकॉक में हुआ था आपका, या फिर 1970 जो कि आपका बैंकॉक में ही हुआ था, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका 1958 टोक्यो वाले एशियन गेम्स के अंदर, ठीक है। तो 1958 के अंदर आपका जो हॉकी था उसको इंट्रोड्यूस कर दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारे पास, who is the primary author of H T M L, ठीक है, जो आपका एच टी एम एल है उसके प्राइमरी ऑथर कौन है आपके। ऑप्शन है आपके पास सब्बीर भाटिया, टिम बर्नर, ब्रेडन और लास्ट ऑप्शन आपके पास गूगल, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका option number B, Tim Berner जो है आपके वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होंगे और ये है आपके ऑथर एच टी एम एल के, ठीक है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारे पास, Merdeka Cup is associated with, option है आपके पास बैडमिंटन, टेनिस, फुटबॉल और हॉकी। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका सी, फुटबॉल, ठीक है। तो जो आपका मर्डेका कप है आपका वो किससे एसोसिएटेड है, वो फुटबॉल से है, ठीक है। तो चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, the first modern warship built in India in 1952 was. तो इंडिया के अंदर ना 1952 के अंदर वॉरशिप बिल्ड की गई थी, ठीक है, मॉडर्न वॉरशिप। तो वो कौन सा था इनमें से? I N S Goa, I N S Nilgiri, I N S Kailash और आई एन एस विक्रम, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका option number B, I N S Nilgiri, ठीक है। तो बी ऑप्शन जो आपका बिल्कुल करेक्ट है। ये जो नीलगिरी थी आपकी, इसे बिल्ड किया गया था 1952 और ये पहला हमारा मॉडर्न वॉरशिप था, ठीक है, और इसे बिल्ड कब किया गया था 1952 के अंदर, ठीक है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। What is the name of Sweden prime parliament, ठीक है। तो आपको बताना है जो स्वीडन का जो पार्लियामेंट है उसको क्या कहते हैं, ठीक है। जैसे हमारे पार्लियामेंट को संसद कहते हैं, ठीक है, ऐसे ही, अ, जापान के पार्लियामेंट को डाइट कहते हैं, तो वहाँ के पार्लियामेंट को कहते क्या है? ऑप्शन है आपके पास शॉर्टिंग, ठीक है, नेसेट, रिक्सटैग और सेजम, ठीक है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है आपका वो होने वाला है आपका ऑप्शन नंबर सी, रिक डैग, रिक्सटैग, ठीक है। तो डी ऑप्शन आप, जो सी ऑप्शन है आपका रिक्सटैग, वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है।
India became the first country to partner with which global company on disaster response management. ठीक है, तो आपको इसके अंदर बताना है इंडिया पहली ऐसी कंट्री बनी है जिसने ग्लोबल कंपनी के साथ पार्टनरशिप किया है, किसमें, डिजास्टर रिस्पॉन्स मैनेजमेंट के अंदर। ठीक है, तो वो कंपनी कौन सी है आपकी जिसके साथ इन्होंने पार्टनर किया है इंडिया ने। ठीक है, ऑप्शन है आपके पास ट्विटर, गूगल, फेसबुक और माइक्रोसॉफ्ट। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, फेसबुक। ठीक है, तो फेसबुक के साथ मिलके इन्होंने एक पार्टनरशिप किया है और जिसमें उन्होंने किस पे काम करना स्टार्ट करेंगे वो डिजास्टर रिस्पॉन्स मैनेजमेंट। ठीक है, तो आपका जो ऑप्शन नंबर सी है फेसबुक। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following personalities gave the laws of heredity. Option है आपके पास Robert Hooke, G J Mendel, Charles Darwin और विलियम हार्वे। तो राइट आंसर है इसका आपका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, जो आपके जी जे मेंडल थे इन्होंने दिया था लॉज ऑफ हेरिडिटी। तो राइट आंसर है आपका option number B. Next question है हमारे पास, name the person who was also known as Deshbandhu. Option है आपके पास एस राधाकृष्ण, जी के गोखले, चित्तरंजन दास और मदन मोहन मालवीय। तो राइट आंसर है इसका आपका ऑप्शन नंबर सी, जो आपके चित्तरंजन दास थे उनको कहा जाता था देशबंधु। ठीक है, तो राइट आंसर है आपका option number C. Next question हमारे पास, which of the following is not the language enshrined in the eighth schedule of the Indian Constitution as the language of the state? Option है आपके पास नेपाली, कश्मीरी, इंग्लिश और कोंकणी। तो राइट आंसर है इसका आपका ऑप्शन नंबर सी, इंग्लिश। ठीक है, तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the capital of Uttarakhand is. Option है आपके पास मसूरी, देहरादून, नैनीताल और नन ऑफ द अबव। तो राइट आंसर है इसका आपका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो जो आपका देहरादून है वो इनमें से कैपिटल है आपका उत्तराखंड का। ठीक है, और एक और चीज आपका जो आपके CUET का पेपर था लास्ट ईयर का भी और जो आपका अभी मॉक टेस्ट भी आया तो उसमें कई आपसे एक बार कैपिटल पूछ रखा है। ठीक है, तो मेक श्योर कि आप एक बारी जितने भी स्टेट्स हैं और जितने भी आपके यूटीज हैं उनके एक बारी कैपिटल आप एक बारी देख लो। ठीक है, क्योंकि पेपर के अंदर आपको पता नहीं कोई से भी आपका स्टेट का कैपिटल पूछा जा सकता है। ठीक है, तो मेक श्योर कि आप एक बार वो सारा चेकआउट कर लो। बाकी जो आपकी मॉक टेस्ट थी आपकी उसकी वीडियो डल चुकी है आपकी, जो एनटीए ने आपको रिलीज किया था CUET का मॉक टेस्ट, हमने उसका जीडी सेक्शन को सॉल्व कर रखा है। तो मेक श्योर कि आप चैनल में जाकर के उस वीडियो को चेकआउट कर लो, आपको उससे बहुत ज्यादा हेल्प होने वाली है। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारे पास, World Trade Organization came into existence in 1992, 1993, 1994 और 1995। ठीक है, कब आया था एग्जिस्टेंस के अंदर आपका वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन? तो राइट आंसर है इसका आपका ऑप्शन नंबर डी, 1995 के अंदर। ठीक है, तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, according to the constitution of India which of the following is not one of the main organ of the government, ठीक है। क्वेश्चन को आपने ध्यान से देखना है, आपसे इज नॉट पूछा गया है, ठीक है। Which of the following is not one of the main organ of the government, ठीक है। ऑप्शन है आपके पास लेजिस्लेचर, ब्यूरोक्रेसी, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। तो राइट आंसर है इसका आपका ऑप्शन नंबर बी, ब्यूरोक्रेसी, ठीक है। तो इसमें आपको ध्यान रखना है गवर्नमेंट का ये पार्ट नहीं है आपका मेन ऑर्गन में, ठीक है। क्या क्या होंगे आपके, आपका लेजिस्लेचर पार्ट है, एग्जीक्यूटिव पार्ट है, जुडिशरी पार्ट है, बट जो आपका ब्यूरोक्रेसी है वो इसका पार्ट नहीं है, ठीक है। तो यह बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, in which year did the cabinet mission arrived in India, ठीक है। कौन सी ईयर के अंदर आया था आपका, 1942, 43, 45 एंड 46। तो राइट आंसर है इसका आपका ऑप्शन नंबर डी, 1946 के अंदर आपका आया था कैबिनेट मिशन, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, पंचायती राज कम्स अंडर, ठीक है। पंचायती राज कौन से आपके एक तरह से लिस्ट में आता है, residual list, concurrent list, state list और यूनियन लिस्ट। तो राइट आंसर है इसका आपका option number C, state list, ठीक है। तो पंचायती राज आपका कहाँ पे आता है, स्टेट लिस्ट के अंदर आता है, ठीक है। तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, when did the war of American independence take place, कब हुआ था आपका वॉर ऑफ अमेरिकन इंडिपेंडेंस, ठीक है। ऑप्शन है आपके पास 1770, 1772, 1774 और 1776। तो राइट आंसर है इसका आपका ऑप्शन नंबर डी 1776, ठीक है। तो बिल्कुल आपको मार्क करना है डी ऑप्शन, वो आपको बिल्कुल राइट आंसर है। Next question, which of the following is the largest and the deepest ocean in the world, ठीक है। आपको बताना है इनमें से कौन सा आपका लार्जेस्ट और साथ ही साथ डीपेस्ट आपका ओशन है वर्ल्ड के अंदर। ऑप्शन है आपके पास आर्टिक, अटलांटिक, पैसिफिक और इंडियन। तो राइट आंसर है इसका आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। जो आपका पैसिफिक ओशन है वो आपका लार्जेस्ट भी है और साथ ही साथ आपका डीपेस्ट ओशन भी है आपका वर्ल्ड के अंदर। तो सी ऑप्शन आप। Grand Central Terminal, Park Avenue, New York is world largest railway station, highest railway station, longest railway station और नन ऑफ द अबव। तो आपको बताना है जो आपका ग्रैंड सेंट्रल टर्मिनल है आपका, वो न्यूयॉर्क का क्या है सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है या हाईएस्ट रेलवे स्टेशन है या फिर लॉन्गेस्ट रेलवे स्टेशन है। तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ग्रैंड सेंट्रल टर्मिनल आपका लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। इसमें आपसे एक और सवाल पूछा जा सकता है कि वो सिचुएटेड कहाँ पे है, ठीक है। तो क्वेश्चन में आपको एक चीज दिख रही होगी न्यूयॉर्क, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये चीज कि वो कहाँ पे है, वो है आपका न्यूयॉर्क के अंदर, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Governor is appointed by the, कौन अपॉइंट करता है गवर्नर को? Prime minister, president, chief justice of India और इलेक्शन कमिश्नर, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका option number B, B option आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो इंडिया के अंदर जो आपका प्रेसिडेंट है वही आपके गवर्नर को अपॉइंट करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Hitler party which came into power in 1933 is known as, ठीक है, इनमें से किस नाम से जाना जाता था आपका हिटलर, आपकी जो पार्टी था वो? ऑप्शन है आपके पास लेबर पार्टी, नाजी पार्टी और आपका क्यू क्लक्स क्लान और डेमोक्रेटिक पार्टी। तो करेक्ट आंसर है इसका आपका option number B, Nazi party, ठीक है। तो जो हिटलर था आपका, ठीक है, वो जो 1933 के अंदर पावर में आया, ठीक है, उसकी पार्टी का नेम क्या था आपका? नाजी पार्टी था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following Sikh guru is known to have completed the Harmandir Sahib? Option है आपके पास गुरु अर्जुन देव, गुरु रामदास, गुरु हरगोबिंद और गुरु अमरदास, ठीक है। तो करेक्ट आंसर है इसका आपका option number A, Guru Arjan Dev, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, गुरु अर्जुन देव आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, who among the following build the Red Fort in Delhi, ठीक है। दिल्ली में जो आपका रेड फोर्ट सिचुएटेड है वो इनमें से किसने आपका बनवाया था, ठीक है। ऑप्शन है आपके पास कुतुब उद्दीन ऐबक, शेर शाह सूरी, शाहजहां और अकबर, ठीक है। तो राइट आंसर है इसका आपका ऑप्शन नंबर सी, शाहजहां, ठीक है। तो शाहजहां के द्वारा आपका कंस्ट्रक्ट करवाया गया था, ठीक है, कब? 1639 के अंदर, और ये बात आपको इसमें ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या आपका सही? सी ऑप्शन सही है। चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, Agra city was founded in which of the following year, ठीक है, कब फाउंड किया गया था आगरा सिटी को? ऑप्शन है आपके पास 1504, 1510, 1516 और 1520, ठीक है। तो राइट आंसर है इसका आपका ऑप्शन नंबर ए 1504 के अंदर, ठीक है। इसमें आपको एक और चीज ध्यान रखनी है किसने फाउंड किया था। तो एक तो आपको ये पता चल गया 1504 के अंदर आपका आगरा फाउंड किया गया, किसने फाउंड किया? सिकंदर लोदी ने फाउंड किया, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन कवर होते हैं, आगरा किसके द्वारा फाउंड किया गया था और कब आपका फाउंड हुआ है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। Which of the following laid the foundation of Lodi dynasty? Option है आपके पास सिकंदर लोदी, इब्राहिम लोदी, बहलोल लोदी और डी ऑप्शन आपके पास नन ऑफ द अबव। तो राइट आंसर है इसका option number C, Bahlol Lodi, ठीक है। तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following cities was capital of Maharaja Ranjit Singh? Option है आपके पास अमृतसर, पटियाला, लाहौर और कपूरथला, ठीक है। तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर सी लाहौर, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following was the venue of INA trial? Option है आपके पास Calcutta high court, supreme court, federal court और रेड फोर्ट। तो राइट आंसर है इसका आपका option number D, Red Fort, ठीक है। तो ये बात आपको इसमें ध्यान रखनी है, रेड फोर्ट आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following events took place during the viceroyship of Lord Reading? Option A Chauri Chaura incident, option B Moplah rebellion, option C formation of Swaraj party, option D all of the above. तो राइट आंसर है इसका आपका option number D, all of the above. ये सारे इवेंट आपके उस टाइम पे हुए थे, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पे आज के हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खत्म होते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। बाकी आपको कॉलेज से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। बाकी आप वहाँ पे सर्च कर सकते हैं EDUSHIELD डॉट इन, वहाँ पे जाकर के आप हमसे कोई भी डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ जितने भी आपकी जो पीडीएफ है वीडियोस की, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो मेक श्योर कि आप वहाँ पे भी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि जितने भी वीडियोस की इन्फॉर्मेशन है वहाँ पे आपको दी जाती है और जितने भी पीडीएफ है वो भी आपको वहीं पे मिल जाएगी, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।